हेलो गाईज मैं है मान्शुषेकर आप सभी का स्वाइब गरतमफेर से अपने चैनल पे और स्वारी वीडियो थोड़ा लेट आया लेकिन उसके पीछे वजह भी चैनल ही था चैनल से रिलेटेट कुछ प्राबम सॉल्फ करने थे जिसके करण वीडियो थोड़ा से लेट आय कैसे बनाते हैं कैसे ब्लेंडिंग वगरा करते हैं यह सब के बारे में आपको उस वीडियो में पता चलेगा फिलाल बात करते हैं इस टॉपिक के बारे में आज का जो टॉपिक है वह है हैचिंग टेखनीक से पोट्रेट कैसे बनाते हैं इस बारे में है तो मैं फॉर्स टा आपके लिए सिंपल तब होगा जब आप इसमें बहुत ज्यादा प्रैक्टिस कर चुके होंगे क्योंकि स्टार्टिंग में बेगिनर्स के लिए थोड़ा सा मुश्किल होता है स्ट्रोक्स वागेरा एक दम स्ट्रेट स्ट्रोक्स एक ही डैरेक्शन में खीचना हर जगह पर यह इतना ऐजी भी नहीं लेकिन जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते जाएंगे वह बहुत ईजली आपको बहुत जल्दी आपके पकड़ में आ जाएगा तो जो भी इस टेक्निक को सीखना सुदू करना चाहते हैं वेगिनरस थ में इसको तो वो सबसे पहले आप किस तरह के से ही स्टर्ट करें सेल लाइफ को स्केच निकाले और ईसको उसकी उपर प्रैक्टिस करें है एक हैचिंग टेकनीक और रियलिस्टिक जो वर्क होता है रियलिस्म हैचिंग में भी रियलिस्म होता है इसमें भी हम लोग रियलिस्टिक वर्क ही करते हैं और रियलिस्म तो प्योर रियलिस्म होता ही है लेकिन इन दोनों टेकनीक में क्या डिफ्रेंसेज है रियलिस्म में हम लोग क्या करते हैं कि अलग-अलग blending technique का यूज करते हैं blending के लिए उसमें अलग-अलग materials भी यूज करते हैं equipment यूज करते हैं और वह बहुत जादा time taking होता है लेकिन अगर हम यहां पर बात करें actually uh किसी भी तरह करश्को बनाने के लिए किसी वी तरह करें कि पोर्टेर्ट कह बनाने के लिए हम लोग 1992 का यूज करकर बहुत जल्दी उसय कर सकता है अग्लब किसील अलग और एक और उन्यप बना रहे हैं और और आप पूरा realistic work बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो बहुत ज्यादा time taking हो जाएगा आपके लिए, वो complete होना कुछी समय में possible नहीं है, लेकिन अगर आप hatching technique का use करके, किसी का portrait खास करके अगर आप life बना रहे हैं, तो अगर आप use करें इस technique को उसको बनाने के लिए, तो ब बहुत ही कम समय में उसको complete कर सकते हैं, for example, अगर आप बात करेंगे इस वीडियो में, जो मैं painting बना लाँ उसके बारे में, तो मुझे शायद मुस्किल से एक घंटा भी नहीं लगा होगा, इस sketch को complete करने में, तो आप भी ऐसा कर सकते हैं, बस practice के ज़रत है, अगर आप इस त आप कोई भी portrait एक घंटा के अंदर बना सकते हैं, साथी साथ इसमें केवल और केवल pencil यूज़ करना है, कोई भी अलग अलग तरह का blending technique, blending tools वगेरे यूज़ नहीं करना है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं और कोई भी tools नहीं यूज़ कर रहा हूँ, बस pencil के साथ मेरे सा देखवा तो उसको erase करने के लिए, और कोई भी material मैं यूज़ यहाँ पर नहीं कर रहा हूँ, जो भी shading मैं देने के कोशिश करूँगा, वो cable और cable pencil से होगा, जो blending भी अगर आपको इसमें देना है, for example, अगर आप चाहते हैं कि बहुत light sketch ना हो, थोरा depth में जाके इस पर काम क इसी technique में है, hatching में ही, तो आपको बस यही करना होगा कि जो भी different different shades के pencil आपके पास available है, उसका एक अच्छा, उसका एक complete use करना होगा, तब आपके painting में depth आएगा, आपके sketching में depth आएगा, और वो ज़्यादा से ज़्यादा realistic दिखेगा, इस technique के थुरू आपको बस यह दिखाना होता है, कि जो भी आप बना रहे हैं, जो भी देखके आप बना रहे हैं, चाहिए वो portrait हो, चाहिए वो कोई object हो, still life हो, किसी भी चीच का जब आप sketch बना रहे हैं, तो उसके highest level तक उसको match कराना है, जो भी आप देखके बना रहे हैं, उसके highest level तक match कराना है, यहाँ पर आपको blending वगेरा का use नहीं करना है, और आप एकदम realistic या hyper realistic drawing नहीं कर रहे हैं, तो आपको क्या match कराना है, ज़्यादा से ज़्यादा, coloring values, tonal values, जो उसमें दिख रहा हैं आपको, वो आपको pencil के थुरू दर्शाना है, या पर दिखाना है, और उसके लिए आपके पास kevel और kevel pencil है, तो आप different different shades का use करके, आप वो blending कर सकते हैं, जो आपके painting को जितने का अज़रत है, कुछ लोग इसको artistic sketch बोल देते हैं, मेरा जमानना है कि artistic ये भी है, ये technique भी, shading technique भी, और जो realistic technique है, वो भी artistic ही है, ऐसा नहीं है कि वो artistic नहीं है, उसमें भी बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है, differences हैं इन दोनों में, और दोनों का अपना अलग मजा है करने का, कुछ काम होता है, कुछ लोग होते हैं जिनको बहुत ज़्यादा realistic work पसंद होता है, और कुछ लोग होते हैं जिनको इस तरह का पसंद होता है, इसकेच जिसमें आप का sketch artistic दिखे, photograph जैसा ना दिखे, तो सभी के अलग-अलग पसंद है, जो common लोग होते हैं, वो ज़्यादा बहुत ज़्यादा जो realistic work होता है, उसके तरफ भागते हैं, और जो artistic लोग होते हैं, जिनका देखने का तरीका थोड़ा artistic है, जो बरे-बरे artist है जो teacher हैं, वो अगर आप उनके सामने अपने इस तरह के sketch लेगे जाएं, तो वो बहुत ज़्यादा appreciate करेंगे आपके strength को, क्योंकि इस तरह के sketches से उनको पता चल जागता है कि आप कितना ज़्यादा पहले practice कर चुके हैं pencil के तुरू इस technique में एक और खासियत यह है कि आप चाहें तो केवल एक pencil का यूज़ करके, या दो pencil का यूज़ करके भी आप sketch complete कर सकते हैं, sketch बना सकते हैं इसमें जैसे अगर आप केवल एक pencil का यूज़ करके sketch बनाना चाहते हैं तो आप 6B यूज़ करें या 8B यूज़ करें अगर आप दो pencil का यूज़ करके बनाना चाहते हैं तो आप 2B और 8B का यूज़ कर सकते हैं, dark और light के लिए लेकिन ज्यादा तर जो depend करता है वो आपके हाथों के strength के उपर depend करता है, हाथों के strength से मेरा मतलब है कि आप कितना ज्यादा practice कर चुके हैं, जब आप strokes खीच रहे हैं तो कितना ज्यादा clear strokes आ रहा है और कितना light और dark आप केवल केवल अपने हाथों के through दे सकते हैं For example, अगर आपको light sketch करना है, light shade देना है तो आप कम pressure का इस्तेमाल करें, dark shade देना है तो ज्यादा pressure का इस्तेमाल कर सकते हैं, use कर सकते हैं, थोड़ा ज्यादा pressure के साथ आपको strokes देना होगा, तो इस तरह से आप light, dark, जो भी shades देना है और उसको blend करना है आपस में, तो आप उसक pressure के through, बहुत ही easily उसको बना सकते हैं, पेंटिंग में दिखाते हैं, आप चाहिए इसे कम से कम समय में या जादा से जादा समय में भी बना सकते हैं, लेकिन अगर आप जादा समय भी दे रहे हैं, तब भी बहुत जादा समय आप इसको नहीं लगेगा आपको बनाने में, व यहां पर मेरा मतलब है कि ज़ादा से ज़ादा उसको रियालिज्म के पास ले जाना तो अगर आप चाहते हैं कि मैं इसके उपर एक और डीटेल वीडियो बनांव रियल टाइम वीडियो जिसमें मैं आपको डीटेल में बता सकूँ की कैसे आप ज्यादा से ज्यादा depth या कम depth के साथ कम समय में इसे sketch को कर सकते हैं या अगर आप थोड़ा और ज्यादा समय दे के करें और ज्यादा depth दिखाने के कोचिश करें तो वो कैसे होगा यह सब अगर आप देखना चाहते हैं तो आप मुझे comment section में जरूर बताईए तो मैं इसके उपर आपके लिए एक real time वीडियो लेकर राऊँगा I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो अगर पसंद आई हो तो इसे like जरूर करें और अपने right comment section में जरूर बताए जो भी आपके opinions हैं मेरे साथ जरूर शेयर करें comment section में और next video में आपको मैं जरूर realism के बारे में बताऊँगा realistic portrait कैसे बनाते हैं और जल्दी से जल्दी मैं उस video को लाने की कोशिश करूँगा और उसके लिए मैंने एक काफी detail work किया है और जो भी लोग beginners हैं उनको मैं यह advice देना चाहूँगा कि वो इस technique कर यूज करके इसको सीखें इसको practice करें portrait बनाने की कोशिश करें इससे आपका हाथ बहुत जल्दी जल्दी अच्छा होता चला जाएगा आपका जो art skill है वो बहुत तेजी से बढ़ेगा फिर आप हर तरह की जो drawing या painting बनाना चाहें वो आप बना सकते हैं तो मैं मिलूँगा आपसे next video में तब तक के लिए बाई